हेलो एवरीवन, हम आज जो है Phylum porifera के बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। हमने जो है किंगडम, ANIMAL KINGDOM जो है स्टार्ट किया है, जो कि आपकी एनसीईआरटी का चैप्टर नंबर 4 है। हम, अ, हमने बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन कंप्लीट कर दिया है। कौन-कौन से करेक्टर थे जिसके बेसिस के ऊपर हमने ऑर्गेनिज्म या ANIMAL KINGDOM को क्लासीफाई किया है। उसके बाद आज हम पढ़ेंगे Phylum porifera के बारे में। अब हम फाइलम बाय फाइलम क्या करेंगे, स्टडी करेंगे। तो Phylum porifera क्या होता है, इसके करेक्टर्स पढ़ेंगे और क्लासिफिकेशंस और इम्पोर्टेंट लार्वल फॉर्म कौन सी पाई जाती है हमारे फाइलम में, उनके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे। तो देखो, मेंबर ऑफ Phylum porifera जो होते हैं इनको हम कॉमनली क्या बोलते हैं, स्पॉन्जेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, स्पॉन्जेस बोलते हैं। और पोरीफेरा का मतलब क्या है कि इनकी बॉडी के ऊपर क्या होते हैं, पोर प्रेजेंट होते हैं, पोर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है। तो member of phylum Porifera they are called as the, uh, sponges which are refer to as, इसको हम क्या बोलेंगे, पोर बियरिंग एनिमल बोलेंगे, पोर बियरर इनको भी बोला जाता है, ठीक है। जनरली कैसे होते हैं, मैरीन होते हैं। जनरली कैसे होते हैं, मरीन होते हैं। और मोस्टली हमने पढ़ा है कि ये कैसे हैं, एसिमेट्रिकल एनिमल्स होते हैं। एसिमेट्रिकल एनिमल्स, मैं आपको सिमेट्री पूरी बता, पढ़ा चुका हूँ। एसिमेट्रिकल क्या होती है, रेडियल सिमेट्री क्या होते हैं और बायलेटरल सिमेट्री क्या होती है, ठीक है। उसके बाद ये जो these are primitive multicellular animals होते हैं and have cellular level of organisations. ये प्रिमिटिव मल्टीसेलुलर एनिमल्स हैं और इनके पास क्या होता है, सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस होती है। और स्पॉन्जेस के पास क्या होता है, very very important water transport और कैनाल सिस्टम प्रेजेंट होता है। वाटर ट्रांसपोर्ट और कैनाल सिस्टम जो होता है स्पॉन्जेस में क्या होता है, प्रेजेंट होता है। अब क्या होता है, इनकी बॉडी में जो वाटर क्या करेगा वो ऑस्टिया के थ्रू, आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे पोर्स होते हैं प्रेजेंट होते हैं, ऑस्टिया के थ्रू क्या करेगा, एंटर करेगा, फिर body cavity that is called as the spongocoel, ठीक है, that is not a coelom, ठीक है, वो कोई वैसी कैविटी नहीं है, लेकिन इनकी बॉडी में क्या होती है, कैविटी प्रेजेंट होती है। और फिर ऑस्कुलम के थ्रू क्या होगा, बॉडी के बाहर जो होता है वो, आ, निकल जाता है। ऑस्कुलम के थ्रू क्या करेगा, बॉडी के बाहर जो है मतलब एंटर कर जाता है, ठीक है। जैसे अगर मैं बताऊं तो यहाँ पे क्या करेगा, वो ऑस्टिया के थ्रू क्या करेगा, वो एंटर करेगा, ठीक है, ऑस्टिया के थ्रू एंटर करेगा और स्पॉन्जोसील्स के थ्रू क्या करेगा, उसके थ्रू वो ऑस्कुलम के थ्रू क्या करेगा, बॉडी के बाहर जो होगा वो क्या किया जाएगा, उसको बॉडी के बाहर जो है मतलब सेंड कर दिया जाएगा। तो this type of system is called as a water canal system बोलते हैं। तो स्पॉन्जेस के पास क्या होता है, वाटर ट्रांसपोर्ट और कैनाल सिस्टम होता है। वाटर जो होता है एंटर करता है through minute pore called ostia in the body wall into a central cavity that is called as the spongocoel and from where it goes out through osculum. तो ये ऑस्कुलम के थ्रू क्या करेगा, मतलब बॉडी के बाहर जो होता है ये चला जाता है, ठीक है।
उसके बाद पाथवे जो है वाटर ट्रांसपोर्ट का, इसका मेन फंक्शन क्या होता है, ये हेल्प करता है फूड गैदरिंग में, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज में जो कि बॉडी सरफेस से ही हो रहा है, और वेस्ट को यानी कि एक्सक्रीशन में भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो रिमूवल ऑफ वेस्ट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। किसमें कर रहा है ये? फूड गैदरिंग में, रेस्पिरेटरी एक्सचेंज में और वेस्ट को रिमूव करने के लिए भी इसका काम होता है। उसके बाद क्या है, क्वेनोसाइट और कॉलर सेल्स होते हैं, ये क्या करते हैं, ये स्पॉन्जोसील को एंड द कैनाल्स को क्या करते हैं, लाइन करते हैं। देखो अगर मैं रिप्रेजेंट करूं, अगर मैं रिप्रेजेंट करूं किसको, अगर आपके एक ऑर्गेनिज्म को, तो इसमें क्या होता है, जैसे मान लो ये जो है ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, ये ऑर्गेनिज्म है, ठीक है, और ये जो है मतलब इसका क्या है, ऑस्कुलम है, ठीक है। और बॉडी के थ्रू, बॉडी में क्या होते हैं, बहुत सारे जो होते हैं पोर प्रेजेंट होते हैं, बॉडी में बहुत सारे क्या होते हैं, पोर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इन पोर के थ्रू क्या करेगा, बॉडी में क्या होगा, इन पोर के थ्रू क्या करेगा, वाटर एंटर करेगा, ठीक है। और this is called as the spongocoel, ये पूरी की पूरी क्या है, स्पॉन्जोसील है। और इस स्पॉन्जोसील में क्या होते हैं, स्पेशलाइज्ड सेल होते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, क्वेनोसाइट बोलते हैं, जिनको हम क्या बोलते हैं, क्वेनोसाइट बोलते हैं, जो कि हमारी स्पॉन्जोसील्स को क्या करते हैं, वो लाइन करते हैं। स्पॉन्जोसील को क्या करेंगे, वो लाइन करेंगे। ये फ्लैजिलेटेड सेल होते हैं जिनको हम क्वेनोसाइट बोलते हैं, क्वेलो कॉलर सेल्स बोलते हैं, और ये हमारी स्पॉन्जोसील एंड कैनाल को क्या करते हैं, लाइन करते हैं। और उसके बाद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, डाइजेशन कैसे होता है इनमें, इंट्रासेलुलर होता है, सेल के अंदर जो होता है स्पेशलाइज सेल होते हैं, वैसे तो क्वेनोसाइट ही होते हैं या ट्रोफोसाइट, डिफरेंट टाइप के सेल प्रेजेंट होते हैं। डाइजेशन जो होता है कैसे होता है, इंट्रासेलुलर होता है, सेल के अंदर होता है, ठीक है। डाइजेशन जो होता है एक्स्ट्रा सेलुलर नहीं होता है, डाइजेशन कैसे होता है, इंट्रासेलुलर डाइजेशन जो होता है प्रेजेंट होता है। और बॉडी जो है, बॉडी जो है इसके अंदर बहुत सारे स्केलेटन प्रेजेंट है, जैसे स्केलेटन जो होता है स्पिक्यूल और स्पॉन्जिन फाइबर के बने होते हैं। बॉडी सपोर्टेड बाय ये skeleton, that skeleton is made of the spicule होते हैं जो कि कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं, सिलिसियो स्पिक्यूल भी बोलते हैं और कैल्को स्पिक्यूल भी बोलते हैं, और स्पॉन्जिन फाइबर्स भी होते हैं, ये भी कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। सेक्सेस के होते हैं, सेक्सेस जो होते हैं they are not separate होते हैं। ये कैसे होते हैं, हर्मेफ्रोडाइट होते हैं, यानी कि मेल एंड फीमेल्स होते हैं, यानी कि एग एंड स्पर्म जो होते हैं they are produce by the same individual, यानी कि एग एंड स्पर्म जो होते हैं they are produce by same individuals के द्वारा क्या होते हैं, मतलब ये प्रोड्यूस किए जाते हैं, ठीक है। और स्पॉन्जेस क्या करेगी, असेक्सुअली जो होती हैं ये रिप्रोड्यूस करती है बाय फ्रेगमेंटेशन। मैंने आपको बता दिया फ्रेगमेंटेशन क्या होता है, जिसमें बॉडी फ्रेगमेंट में डिवाइड हो जाती है और हर एक फ्रेगमेंट क्या करेगा, न्यू ऑर्गेनिज्म तैयार करेगा। तो this type of reproduction is called as, उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम फ्रेगमेंटेशन बोलते हैं। तो स्पॉन्जेस कैसे रिप्रोड्यूस करती है, असेक्सुअली बाय फ्रेगमेंटेशन, और सेक्सुअली कैसे करेगी, by the formation of gamete. यहाँ पे sexually male and female gamete जो होते हैं ये क्या होते हैं, मतलब एक ही ऑर्गेनिज्म बनाता है और जिसको हम क्या बोलते हैं, हर्मेफ्रोडाइट बोलते हैं, हर्मेफ्रोडाइट बोलते हैं। उसके बाद फर्टिलाइजेशन जो होती है, फर्टिलाइजेशन कैसी है, यहाँ पे इंटरनल है, ये भी आपने इंपॉर्टेंट पॉइंट रखना है। फर्टिलाइजेशन जो होती है वो इंटरनल होती है और डेवलपमेंट कैसी होती है, इनडायरेक्ट होती है। इसमें बहुत सारे जो हैं लार्वल स्टेजेस होते हैं प्रेजेंट होती हैं, बहुत सारी जो होती हैं लार्वल स्टेजेस प्रेजेंट होती है। जैसे सिंपल आपका एक लार्वा है that is called as the amphiblastula, ठीक है, एम्फी ब्लास्टुला एक लार्वा है, ठीक है, ये भी इसमें प्रेजेंट होता है, एम्फी ब्लास्टुला लार्वा आपका जो है, ठीक है। उसके बाद कौन सा लार्वा होता है आपका जो है मतलब पेरिनकाइमुला, ठीक है, पेरिनकाइमुला लार्वा भी यहाँ पे प्रेजेंट होता है। पेरिनकाइमुला, पेरिनकाइमुला लार्वा भी क्या होता है यहाँ पे प्रेजेंट होता है। पेरिनकाइमुला लार्वा जो होता है यहाँ पे प्रेजेंट होता है, पेरिनकाइमुला लार्वा। तो यहाँ पे बोलने का मतलब क्या है कि फर्टिलाइजेशन कैसी है, इंटरनल है। फर्टिलाइजेशन कैसी है, इंटरनल है, ठीक है। और यहाँ पे डेवलपमेंट कैसी है, इनडायरेक्ट है, क्योंकि इसके पास बहुत सारी लार्वल स्टेजेस प्रेजेंट होती है और लार्वे जो होते हैं मॉर्फोलॉजिकली क्या होते हैं, ये डिफरेंट होते हैं अडल्ट से। इसमें फ्री स्विमिंग एम्फीब्लास्टुला लार्वा होता है और पेरेनकाइमुला लार्वला जो होता है इसमें लार्वा जो होता है प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल इसमें आ जाते हैं, ठीक है। अब देख सकते हो आप साइकॉन जो होता है, यहाँ पे एग्जांपल देखा, this is Sycon, second one is Euspongia, ठीक है। यूस्पॉन्जिया को हम आ, बाथ स्पॉन्ज भी बोलते हैं, साइकन को हम स्काइफा भी बोलते हैं। साइकन का जो कॉमन नेम है that is called as the Scypha, ठीक है। साइकन को हम क्या बोलते हैं, स्काइफा भी बोलते हैं, ठीक है। और आपका जो ये मतलब you spongy इसको हम बाथ स्पॉन्ज भी बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद आपका स्पॉन्जिला है, that is called as a fresh water sponge, इसको हम बोलते हैं फ्रेश वाटर स्पॉन्ज, इसको हम, हम बोलते हैं, ठीक है। और भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, that is called as a Euplectella. Euplectella भी एक ऑर्गेनिज्म होता है, यूप्लेक्टेला जो है एक ऑर्गेनिज्म होता है, यूप्लेक्टेला, ठीक है, एक ऑर्गेनिज्म होता है, that is called as the Venus flower basket, ठीक है, वीनस फ्लावर बास्केट इसको बोलते हैं, वीनस फ्लावर बास्केट बोलते हैं, वीनस, वीनस फ्लावर बास्केट इसको हम बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद एक और होती है क्लायोना, ठीक है, एक और होती है क्लायोना। क्लायोना का मतलब क्या है, बोरिंग स्पॉन्ज, ठीक है, बोरिंग। क्लायोना का मतलब क्या है, इसका कॉमन नेम क्या है क्लायोना का, बोरिंग स्पॉन्ज। बोरिंग यानी कि ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड, हाइड्रोसल्फ्यूरिक एसिड जो है मतलब सिक्रीट करती है और रॉक के ऊपर क्या करती है, बोर क्रिएट कर देती है, इसको बोलते हैं बोरिंग स्पॉन्ज, इसको बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद एक और है हायालोनीमा, ठीक है, या हाइलोनीमा जो भी आप बोलते हो, ठीक है, हाइलोनीमा, ठीक है। ये, ये इसको क्या बोलते हैं, इसको ग्लास रोप स्पॉन्ज बोलते हैं, ग्रास रोप स्पॉन्ज बोलते हैं, ग्रास रोप ग्लास रोप स्पॉन्ज इसको बोला जाता है, ठीक है, ग्लास रोप स्पॉन्ज इसको बोला जाता है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद ये सारा का सारा क्या था आपका Phylum porifera के बारे में था, ठीक है। लेकिन इसमें जो वाटर कैनाल सिस्टम होता है ना बेटा, वो तीन टाइप का होता है, ठीक है। तीन टाइप का कौन कौन सा है? एक है एस्कॉन टाइप, जो सबसे सिंपलेस्ट टाइप जो होता है उसको हम क्या बोलेंगे, एस्कॉन टाइप उसको हम बोलेंगे। तीन टाइप का होगा, एक होगा एस्कॉन टाइप, ठीक है, एस्कॉन टाइप, ठीक है। ये वाटर कैनाल सिस्टम होता है, तीन टाइप का होता है। Ascon type water canal system जो होता है किसमें प्रेजेंट होता है, ल्यूकोसोलिनिया में प्रेजेंट होता है। उसके बाद दूसरा होता है, नाम में ही आंसर है, साइकोन टाइप। साइकोन टाइप जो होगा वो किसमें होगा, वो आपके साइकन में होगा। और तीसरा होगा आपका ल्यूकॉन टाइप, सबसे एडवांस जो है ल्यूकॉन टाइप जो है, मतलब यहाँ पे वाटर कैनाल सिस्टम भी प्रेजेंट होगा, जो किसमें होता है, स्पॉन्जिला में होता है, जो किसमें होता है, स्पॉन्जिला में होता है। ये भी आपने याद रखना है, जो किसमें होता है, स्पॉन्जिला में होता है, ठीक है। तो यहाँ पे वाटर कैनाल सिस्टम किसमें प्रेजेंट होता है, वाटर कैनाल सिस्टम जो होता है आपका जो तीन टाइप का होता है, that is Ascon type सबसे सिंपलेस्ट है। उसके बाद जो आपका that is Sycon type, that is present in Sycon में, और सबसे मोस्ट कॉम्प्लेक्स जो होता है उसको हम क्या बोलते हैं, that is Leucon type water canal system, and that this is present in the Spongilla में ये प्रेजेंट होता है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट फाइलम आता है सिलेंट्रेटा, जिसको हम cnidaria भी बोलते हैं, जिसको हम cnidaria भी बोलते हैं। अब देखो ये क्या होते हैं, they are aquatic हैं, ये भी मोस्टली मैरीन है, ये भी क्या होते हैं, मोस्टली मैरीन होते हैं। और इसमें क्या होते हैं, कुछ हैं जो कि फ्रेश वाटर है, जैसे आपने पढ़ा होगा कि पोरीफेरा में भी क्या होते हैं, मैक्सिमम मैरीन ही थे, मैक्सिमम मरीन ही थे, ठीक है, और मैक्सिमम मरीन ही थे, लेकिन एक ही था fresh water, that is Spongilla जो है फ्रेश वाटर स्पॉन्ज जिसको हम बोलते हैं। इसी तरह इसमें भी क्या थे, सारे के सारे मैरीन है, लेकिन हाइड्रा जो होता है वो फ्रेश वाटर होता है। ये सेसाइल भी हो सकते हैं, सेसाइल मतलब ये सबस्ट्रेटम से अटैच हो सकते हैं, ठीक है, और फ्री स्विमिंग भी हो सकते हैं, और रेडियली सिमेट्रिकल एनिमल्स होते हैं। और इनमें सिमेट्री कौन सी पाई जाती है, रेडियली सिमेट्री जो इनमें पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री इनमें पाई जाती है, रेडियल सिमेट्री इनमें पाई जाती है, भी आपने याद रखना है। नेम cnidaria कहाँ से आया, इनका नाम cnidaria जो होता है is derive from the, derive from the क्यों, क्योंकि इनके बॉडी में क्या होते हैं, नीडोब्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, नीडोब्लास्ट प्रेजेंट होते हैं, नीडोसाइट प्रेजेंट होते हैं, जिनके ऊपर क्या होते हैं, उन नीडोब्लास्ट के ऊपर क्या होता है आपका निमेटोसिस्ट या निमेटोसाइट जो है प्रेजेंट होता है। तो ये सेल जो है, ये पूरा का पूरा सेल क्या है, ये नीडोब्लास्ट है, ठीक है, इसको हम नीडोसाइट भी बोलते हैं, और इसके ऊपर क्या है, निमेटोसिस्ट जो है प्रेजेंट है, निमेटोसिस्ट जो है प्रेजेंट होता है, जो क्या करता है, ये टेंटिकल्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं। और नीडोब्लास्ट का काम क्या होता है, ये टेंटिकल्स के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, बॉडी के ऊपर प्रेजेंट होते हैं, इनका मेन, ये एपिडर्मिस में प्रेजेंट होते हैं, और इनका मेन काम क्या है, एंकरेज करना, अटैचमेंट में, डिफेंस में, और प्रे को कैप्चर करने के लिए जो इनका यूज़ किया जाता है, ठीक है। इनका काम जो है क्या बोलते हैं, प्रे को कैप्चर करने में, डिफेंस और ऑफेंस में इनका यूज़ किया जाता है। अब देखो निमेटोब्लास्ट में क्या है, नीडोब्लास्ट में क्या है, निमेटोसिस्ट जो होते हैं, ठीक है, ये प्रेजेंट है। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे पूरा का पूरा सेल को हम क्या बोलते हैं, नीडोब्लास्ट बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे निमेटोसिस्ट प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये मेन जो है, ये मेन ऑर्गन है, ये मेन निमेटोसिस्ट जो है ये क्या है, मेन जो है मतलब आपका जो है मतलब ऑर्गन है फॉर ऑफेंस एंड डिफेंस के लिए, ठीक है। और इसका मेन काम क्या है, इसका मेन काम क्या है, ऑफेंसिंग में, डिफेंसिंग में, प्रे को जो है मतलब किल करने में, ठीक है, उसको पैरालाइज कर देता है, ठीक है। और ये इसका एक और इम्पोर्टेंट रोल है कि it also play an important role in locomotion, food capture में। और इसके पास क्या होता है, एक पॉइजनस टॉक्सिन होता है, पॉइजनस टॉक्सिन होता है, उसको बोलते हैं हिप्नोटॉक्सिन, ठीक है। हिप्नोटॉक्सिन जो होता है ये सिक्रेट करता है, हिप्नोटॉक्सिन जो होता है ये सिक्रेट करता है ये आपका नीडोब्लास्ट, ठीक है। और ये क्या करता है, डिफेंस और ऑफेंस में भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद निडेरियन के पास क्या होता है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशंस होती है। अब हमने पोरीफेरा जो स्टडी कर लिया, उसमें क्या था, उसमें जो है सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन इसमें क्या है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। और ये कैसे होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं। कैसे होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक होते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका यहाँ पे जो है they have central gastrovascular cavity with a single opening mouth on hypostome. देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका हाइड्रा का एग्जांपल दे रखा है, तो यहाँ पे क्या है कि सेंट्रल गैस्ट्रोवैस्कुलर कैविटी यहाँ पे प्रेजेंट होती है अंदर, और यहाँ पे जो है माउथ जो है यहाँ पे प्रेजेंट होता है, सिंगल है जो कि हाइपोस्टोम के ऊपर प्रेजेंट होता है, तो माउथ के सिंगल ही ओपनिंग है। तो they have central gastrovascular cavity with a single opening mouth on hypostome. और सबसे बेस्ट बात क्या है, यहाँ पे डाइजेशन जो होता है इंट्रासेलुलर भी होता है और एक्स्ट्रा सेलुलर भी होता है, इंट्रासेलुलर भी होता है और एक्स्ट्रा सेलुलर भी इनके पास क्या होता है, डाइजेशन होता है। ये भी आपने याद रखना है, डाइजेशन कैसे होता है, इंट्रासेलुलर और एक्स्ट्रा। लेकिन पोरीफेरा में क्या था, वहाँ पे केवल और केवल इंट्रासेलुलर जो होते हैं डाइजेशन पाया जाता था। सम ऑफ निडेरियंस, जैसे कुछ ऐसे निडेरियंस है जैसे कोरल जो होते हैं आपके, उनके जो स्केलेटन होता है वो किसका बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है। तो कुछ ऐसे निडेरियन है, कुछ ऐसे मतलब हमारे पास नीड सिलेंट्रेट हैं जिनका जो स्केलेटन है, जिनकी जो बॉडी है वो किसकी बनी होती है, वो कैल्शियम कार्बोनेट की बनी होती है, ठीक है। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि निडेरियन के पास क्या होता है, exhibit two basic body form. इनके पास क्या होता है कि जो बॉडी फॉर्म होती है वो दो टाइप की होती है, number one is polyp and number two is called as the medusa. तो आपकी जो पॉलिप और मेडुसा में आपने याद रखना है क्या क्या कैरेक्टर्स होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है। देखो पॉलिप जो है ना बेटा, ये जो आपकी है यहाँ पे जो है आपकी जो है ये पॉलिप जो आपकी शो की गई है, ठीक है, ये आपकी पॉलिप है और ये जो है मेडुसा है, ठीक है। आप अपने डायग्राम में देख सकते हैं पॉलिप एंड मेडुसा। अब जो पॉलिप होती है वो कैसी होती है? पॉलिप जो होती है वो कैसी होती है? सेसाइल होती है। नंबर वन कैरेक्टर पॉलिप क्या है? वो सेसाइल होती है। पॉलिप कैसी होती है? सेसाइल होती है, सिलिंड्रिकल होती है और जैसे हाइड्रा जो होता है वो पॉलीफॉर्म में होता है, ठीक है। कुछ ऑर्गेनिज्म पॉलिप में होते हैं, कुछ जो मतलब मेडुसा में होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं उनमें पॉलिप भी होती है, मेडुसा भी होती है, वो ओवेलिया टाइप उसको हम बोलते हैं, ठीक है। कुछ जैसे हाइड्रा जो होता है वो पॉलीफॉर्म है, वो सेसाइल है, सिलिंड्रिकल फॉर्म उनकी होती है। जैसे एग्जांपल है हाइड्रा में, एडेम्सिया वगैरह में क्या होता है, हाइड्रा और एडेम्सिया में क्या होती है, पॉलीफॉर्म में ही वो पाए जाते हैं। लेकिन जो आपका मेडुसा है ये क्या है, मेडुसा जो है अम्ब्रेला शेप है और very very important free swimming है, फ्री स्विमिंग है। देखो जो आपकी पॉलिप थी वो कैसे थी, सेसाइल थी, लेकिन ये कैसी है, फ्री स्विमिंग थी। जैसे ऑरेलिया जेलीफिश जिसको फॉल्स फिश भी बोलते हैं, तो ये क्या है, अम्ब्रेला है और अम्ब्रेला जो मतलब पानी में तैरता है, ठीक है। फ्री स्विमिंग होती है, फ्री स्विमिंग होती है, ठीक है, आपने याद रखना है, ठीक है। ऑरेलिया जेलीफिश जो होती है ऐसे मतलब इनमें आपकी जो है मेडुसा फॉर्म जो है पाई जाती है। लेकिन कुछ ऐसे फॉर्म भी होती है, ऐसी फॉर्म भी होती हैं, ऐसे निडेरियंस भी होते हैं, ऐसे सिलेंट्रेट भी होते हैं जिनके पास दोनों फॉर्म पाई जाती है। और जैसे पॉलिप जो होती है, पॉलिप भी होती है, मेडुसा भी होती है। पॉलिप जो होती है असेक्सुअली मेडुसा बनाती है, मेडुसा जो होती है सेक्सुअली क्या बनाती है, वो पॉलिप बनाती है। तो पॉलिप क्या करती है, तो जैसे मान लो कि ये पॉलिप है, ये क्या करेगी, असेक्सुअली क्या बनाएगी, उसमें मेडुसा बनाएगी, और मेडुसा क्या करेगी, सेक्सुअली क्या बनाएगी, वो आपका जो है पॉलीफॉर्म बनेगी। तो ऐसे कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनमें क्या होता है दोनों बेसिक फॉर्म पाई जाती है, पॉलिप भी होती है, मेडुसा भी होती है, ठीक है। और ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या बोलते हैं, ये अल्टरेशन ऑफ जनरेशन शो करते हैं, अल्टरेशन ऑफ जनरेशन शो करते हैं और ये मेटाजेनेसिस शो करते हैं। पॉलिप प्रोड्यूस करती है मेडुसा असेक्सुअली और मेडुसा प्रोड्यूस करती है क्या बोलते हैं, polyp asexually, that is called as the Obelia में क्या होता है, अल्टरेशन ऑफ जनरेशन जो होती है पाई जाती है और मेटाजेनेसिस पाई जाती है। लेकिन यहाँ पे देखो अल्टरेशन ऑफ जनरेशन का जो कंसेप्ट है ना वो मतलब काफ़ी ज़्यादा मतलब मिस मिसलीडिंग है। क्यों? क्योंकि अल्टरेशन ऑफ जनरेशन जो होता है ना वो कहाँ होता है, हैप्लॉइड फेज और डिप्लॉयड फेज जब अल्टरनेट करती है, वो हमने प्लांट किंगडम में पढ़ा था, स्पोरोफिटिक गैमेटोफिटिक, जहाँ पे अल्टरनेट करती है एक के बाद आती है, उसको बोलते हैं अल्टरेशन ऑफ जनरेशन। लेकिन यहाँ पे पॉलिप जो है मेडुसा प्रोड्यूस करी है, मेडुसा जो है मतलब प्रोड्यूस करी, उसी को अल्टरेशन ऑफ जनरेशन बोल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे दोनों पॉलिप और मेडुसा दोनों डिप्लॉयड हैं, दोनों डिप्लॉयड हैं, दोनों ही डिप्लॉयड हैं, लेकिन यहाँ पे इसको हम क्या बोलते हैं, मेटाजेनेसिस भी बोलते हैं। तो ओवेलिया क्या शो करता है, और मेटाजेनेसिस शो करता है, ठीक है, ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद एग्जाम्पल इसके, इसमें जो डेवलपमेंट जो होती है, फर्टिलाइजेशन जो होती है, डेवलपमेंट कैसी इनडायरेक्ट होगी, इसमें भी लार्वा होता है, एफायरा लार्वा आप ऐड कर सकते हो, यहाँ पे जो है एफायरा लार्वा जो होता है यहाँ पे प्रेजेंट होता है, एफायरा लार्वा जो होता है प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं, फिशेलिया जिसको हम पोर्चुगीज मैन ऑफ वॉर, ठीक है, इसकी जो आ, शेप होती है वो एक पोर्चुगीज़ मैन ऑफ वॉर की तरह होती है। आप देख सकते हैं अगर यहाँ डायग्राम दे रखा है, नहीं यहाँ पे पोर्चुगीज़ मैन ऑफ वॉर की तरह इसकी क्या होती है, मतलब शेप होती है। उसके बाद जो है मतलब आपका अडेम्सी है जिसको हम सी एनिमोन बोलते हैं, अडेम्सी को हम सी एनिमोन बोलते हैं, पेनेटुला सी पेन बोलते हैं, ठीक है, गौर गॉर्गोनिया सी फैन बोलते हैं, गॉर्गोनिया जो है सी फैन बोलते हैं, और मिंड्राइना जो कि ब्रेन की तरह होता है इसको हम ब्रेन कोरल भी बोलते हैं, ब्रेन कोरल भी उसको हम बोलते हैं। ऐसे बहुत सारे होते हैं, जैसे ऑरेलिया भी इसमें आ गया, ठीक है, जेली फिश, देखो फिश तो नॉर्मल वो अलग चीज़ है, ठीक है, लेकिन ऑरेलिया जो है वो इसमें ही आ जाता है, ठीक है, जेली फिश जो होती है इसी में आती है, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे हैं, बेलेला वगैरह ऐसे हैं, ठीक है, बेलेला पॉरपीटा वगैरह सारे ऐसे ऐसे इसके क्या है मतलब, मतलब इस इसके ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। तो this is all about your coelenterata. अब नेक्स्ट फाइलम जो है वो क्या है, टीनोफोरा, सबसे छोटा फाइलम है। बोले कि टीनोफोर जो होते हैं इनको हम सी वॉलनट और कॉम्ब जेलीज भी बोलते हैं। ये क्या है, ये सारे के सारे एक्सक्लूसिवली मेराइन है। देखो हम क्या पढ़ रहे हैं, पोरीफेरा में पढ़ा हमने कि मेराइन होते हैं, लेकिन एक स्पॉन्जिला ये जो कि क्या है, फ्रेश वाटर स्पॉन्ज है जो कि मतलब, अ, फ्रेश वाटर में पाई जाती है स्पॉन्जिला। उसके बाद हमने सिलेंट्रेट में पढ़ा कि सारे मेराइन है, लेकिन हाइड्रा एक ऐसा है जो कि फ्रेश वाटर में पाया जाता है। उसका तीसरा ये है कि सिलेंट्रेट जो होते हैं, टीनोफोर जो होते हैं एक्सक्लूसिवली क्या होते हैं, मैरीन होते हैं, रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, डिप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनिज्म है, acoelomate with tissue level of organisation. ये मैंने आपको बता दिया, यहाँ पे टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होती है। और बॉडी बियर यहाँ पे क्या होता है, आप देख सकते हैं बॉडी के ऊपर क्या होती हैं, एट रोज होती हैं, A one two three four five six seven eight यहाँ पे रोज है। ये यहाँ पे क्या होता है, सीलिया प्रेजेंट होता है। अगर रो एक को रिप्रेजेंट करें तो यहाँ पे सीलिया प्रेजेंट होते हैं, सीलिया प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, जिनको हम कॉम्ब प्लेट बोलते हैं। तो यहाँ पे क्या है, एट कॉम्ब प्लेट जो है प्रेजेंट होती है, एट कॉम्ब प्लेट प्रेजेंट है, सीलिएटेड कॉम्प्लेट प्रेजेंट है, which help in locomotion, जो कि लोकोमोशन में हेल्प करती है। डाइजेशन इसमें भी कैसा है, एक्स्ट्रा सेलुलर है, इंट्रा सेलुलर है, ठीक है। और इनके पास एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है, that is bioluminescence, यानी कि ये जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है ये लाइट एमिट करते हैं, लाइट एमिट करते हैं, ठीक है, इस बेल मार्क इन टीनोफोर में। तो बायोल्यूमिनेसेंस की प्रॉपर्टीज होती है कहाँ होती है आपके, टीनोफोर में पाई जाती है, टीनोफोर में पाई जाती है। सेक्सेज होते हैं, they are not separate से, यानी कि ये भी क्या है, ये हर्मेफ्रोडाइट है, ये भी क्या है, हर्मेफ्रोडाइट है, ठीक है। और उसके बाद क्या प्रोडक्शन जो कैसी होती है, सेक्सुअल मीन्स के थ्रू होती है। और फर्टिलाइजेशन देखो इसमें कैसी है, एक्सटर्नल है, फर्टिलाइजेशन इसमें कैसी है, एक्सटर्नल है। और आपका जो यहाँ पे डेवलपमेंट कैसी है, इनडायरेक्ट है। यहाँ पे एक लार्वा पाया जाता है, उसको बोलते हैं सिडीपिड लार्वा, ठीक है, इसको हम क्या बोलते हैं, सिडीपिड लार्वा, उसको हम बोलते हैं सिडीपिड लार्वा जो है वो पाया जाता है। याद रखना, कई बार जो है एग्जाम में आ जाता है, सिडीपिड लार्वा जो होता है आपके टीनोफोर में पाया जाता है, ठीक है। तो हमने लार्वे कहाँ कहाँ पढ़े, हमने जो पोरीफेरा में एम्फी ब्लास्टुला लार्वा, पेरेनकाइमुला लार्वा, सिलेंट्रेट में कौन सा लार्वा पढ़ा हमने, एफायरा लार्वा, एक ही है, वैसे दो होते हैं, सिस्टोस्टोमा भी उनके पास एक लार्वा था, लेकिन आपके लिए आम, क्या बोलते हैं, एफायरा लार्वा ही काफ़ी है। उसके बाद जो है मतलब यहाँ पे आपका जो टीनोफोर में जो लार्वा है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं सीडीपिड लार्वा, ठीक है, सीडीपिड लार्वा, ठीक है। आप यहाँ पे एक और चीज़ ऐड कर सकते हो, सिलेंट्रेट में एक लार्वा बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है जो कि ओबिलिया का लार्वा होता है, ओबिलिया का लार्वा होता है, उस लार्वे का नाम है प्लेनुला लार्वा, ठीक है। प्लेनुला लार्वा जो होता है वो आपका क्या है, ये सिलेंट्रेट का ओबेलिया का जो है लार्वा है। ये किसका लार्वा है, ओवेलिया का लार्वा है। इसका लार्वा क्या है, प्लेनुला लार्वा होता है, ठीक है। तो ये भी आपने याद रखना है, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद नेक्स्ट फाइलम जो आता है that is called as the platyhelminthes, that is called as the platyhelminthes इसको हम बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे जो प्लेटीहेल्मिन्थीस हैं ये पैरासाइट होते हैं। सबसे पहली बात तो ये क्या है, ये पैरासाइट होते हैं। They have dorso ventrally flat body होती है, जैसे लीफ होता है ना, उनका क्या होता है, ये डोर्सो वेंट्रली फ्लैट बॉडी होती है, इसलिए इनको हम फ्लैट वर्म भी बोलते हैं, फ्लैट वर्म्स भी इनको बोला जाता है, ठीक है। और these are mostly कैसे होते हैं, एंडो पैरासाइट होते हैं। कैसे होते हैं, एंडो पैरासाइट होते हैं। कैसे होते हैं, ये एंडो पैरासाइट होते हैं जो कि एनिमल्स में पाए जाते हैं, इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स में भी ये पैरासाइट जो होते हैं पाए जाते हैं। बस एक ही ऑर्गेनिज्म है जो कि मतलब पैरासाइट नहीं है, वो कौन सा है, वो आपका जो है प्लेनेरिया है। प्लेनेरिया जो इसमें ये दिया होगा एग्जाम्पल में, तो वो क्या है, वो पैरासाइट नहीं होता है, ठीक है। बाकी सारे क्या है, पैरासाइट है। फ्लैट वर्म देखो कैसे है, बायलेटरली सिमेट्रिकल है, यानी कि एक ही प्लेन को राइट एंड लेफ्ट हाफ में क्या करता है, डिवाइड करता है। बायलेटरली जो है मतलब, अ, सिमेट्रिकल होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, तीन जर्म ले रहे हैं, लेकिन मीजोडर्म जो होती है सिलोम नहीं बनाती, इसलिए एसिलोमेट एनिमल्स हैं with organ level of organisations. और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यहाँ पे क्या होते हैं, हुक्स एंड सक्कर्स होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। आप देख सकते हैं this is called as the, uh, suckers होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, और हुक्स जो होते हैं यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं हमारे, अ, क्या बोलते हैं, टेप वॉर्म में। हुक्स एंड सकर्स होते हैं, प्रेजेंट होते हैं पैरासिटिक फॉर्म में। ये अडेप्टेशन है, हुक्स एंड सकर्स होते हैं वो प्रेजेंट होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। ये पैरासिटिक एडेप्टेशन जो कि इनको अटैचमेंट में हेल्प करती है, अटैचमेंट में हेल्प करती है बॉडी के साथ। और कुछ सम ऑफ देम जो होते हैं ये एब्जॉर्ब करते हैं nutrient from the host directly through the body surface, ठीक है। और स्पेशलाइज सेल्स होते हैं इनके पास, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको हम प्रोटोनेफ्रिडिया भी बोलते हैं या फ्लेम सेल्स होते हैं। इसका मेन काम क्या होता है, एक्सक्रीशन में और ऑस्मोरेगुलेशन में इंपॉर्टेंट रोल होता है। फ्लेम सेल का जो होता है एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन में जो है इंपॉर्टेंट रोल होता है। सेक्सेज होते हैं ये सेपरेट नहीं होते, हर्मेफ्रोडाइट होते हैं। फर्टिलाइजेशन इसमें कैसी है, इंटरनल है, इंटरनल है। और डेवलपमेंट जो होती है बहुत सारे जो होते हैं यहाँ पे लार्वे पाए जाते हैं। तो सबसे पहला लार्वा आप ऐड कर सकते हो, सबसे पहला लार्वा कौन सा होता है, मीरासीडियम लार्वा। सबसे पहला लार्वा कौन सा होता है, मीरा Miracidium larva, miracidium larva first larva है, ठीक है। उसके बाद सेकंड लार्वा कौन सा है आपका जो रेडिया लार्वा, ठीक है। सेकंड लार्वा कौन सा है, रेडिया लार्वा है। थर्ड लार्वा कौन सा है आपका, स्पोरोसिस्ट लार्वा, ठीक है, स्पोरो, अ, सिस्ट लार्वा जो है थर्ड लार्वा है। उसके बाद कौन सा लार्वा है, सरकेरिया लार्वा, ठीक है, सरकेरिया लार्वा जो है फोर्थ लार्वा है, और सरकेरिया लार्वा फोर्थ लार्वा, और जो पांचवा लार्वा कौन सा है, मेटा सरकेरिया लार्वा, ठीक है, मेटा सरकेरिया लार्वा जो होता है यहाँ पे पाँच लार्वल फॉर्म जो होते हैं पाए जाते हैं, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन कैसी है, इंटरनल है। डेवलपमेंट जो होती है बहुत सारे लार्वल स्टेजेस होती हैं, जैसे मीरासिडियम लार्वा है, रेडियल लार्वा है, सर्केरिया लार्वा है, स्पोरोसिस्ट लार्वा है और मेटासर्केरिया लार्वा है। ये केवल और केवल फेसियोला के लार्वे हैं, लीवर फ्लूक के लार्वे हैं, टेपवॉर्म के अलग से लार्वे होते हैं, ऑन्कोस्फीयर वगैरह, वो हम पढ़ेंगे, ठीक है, उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे जो होते हैं पाँच लार्वे कौन कौन से हैं आपका जो मतलब miracidium larva, radial larva, sporocyst larva, cercaria larva, metacercaria larva, और एक और ऐड कर दो ऑन्कोस्फीयर, ठीक है। ऑन्कोस्फीयर जो होता है इसमें जो एक और लार्वा जो होता है पाया जाता है, ऑन्कोस्फीयर लार्वा जो होता है इसमें पाया जाता है। तो हमने क्या पढ़ा, डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होते हैं, लीफ लाइक होते हैं, एंडोपैरासाइट होते हैं, बायलेटरल सिमेट्रिकल होते हैं, ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, एसिलोमेट होते हैं, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशंस होती है, इनकम्प्लीट डाइजेस्टिव सिस्टम होता है इनके पास। देखो आपका जो लीवर फ्लूक है ना, लीवर फ्लूक के पास क्या है, उसके पास तो डाइजेस्टिव सिस्टम प्रेजेंट है, लेकिन वो इनकम्प्लीट है, केवल एक ही ओपनिंग होती है उसमें, that serve as a mouth and anus. लेकिन जो टेप वॉर्म होती है ना बेटा, ये जो टेप वॉर्म है इसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम एब्सेंट होता है। इसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है जो है एब्सेंट होता है। और आप यहाँ पे एक चीज़ और नोट कर रहे होंगे कि इसकी बॉडी में सेगमेंट दिख रहे हैं, तो सर आपने बढ़ाया था कि मतलब सेगमेंटेशन तो केवल एनलिडा, आर्थ्रोपोडा और, अ, कॉर्डेट में पाई जाती है, लेकिन बेटा ये जो सेगमेंट है ना, ये क्या है, ये फॉल्स सेगमेंट है। ये जो सेगमेंट है ये सारे के सारे क्या हैं, ये फॉल्स सेगमेंट है। और इस टाइप की सेगमेंटेशन को बोलते हैं सूडो मेटामेरिज्म। क्या बोलते हैं, सूडो, ठीक है, मेटामेरिज्म बोलते हैं, जो किसमें पाया जाता है, टेप वॉर्म में पाया जाता है। सूडो मेटामेरिज्म जो है किसमें पाया जाता है, टेप वॉर्म में पाया जाता है। हुक्स एंड सकर प्रेजेंट होते हैं, फ्लेम सेल प्रेजेंट होते हैं, जिसको प्रोटोनेफ्रिडिया भी बोलते हैं। और यहाँ पे क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि यहाँ पे बायलेटरल नर्वस सिस्टम प्रेजेंट होता है, यानी कि ladder like nervous system present होता है, ladder like nervous system present होता है, ठीक है, आपने ये भी याद रखना है। और सेक्सेस होते हैं सेपरेट नहीं है, हर्मेफ्रोडाइट है, फर्टिलाइजेशन कैसे इंटरनल है। और कुछ मेंबर ऐसे हैं जैसे प्लेनेरिया है, ठीक है, सब मेंबर जो होते हैं, सब मेंबर प्लेनेरिया के पास क्या होता है, हाई रीजनरेशन कैपेसिटी होती है, हाई रीजनरेशन कैपेसिटी जो है होती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे बड़ी चीज़ें होती हैं, इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, जैसे आप बता सकते हो कि जो पैरासिटिक अडेप्टेशन क्या होती है? पैरासाइट जो होते हैं, जैसे मान लो कि हमारे बॉडी में पैरासाइट रिजाइड करेंगे तो खुद को अडेप्ट तो करेंगे, तो उनकी तीन ही चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। एक तो सबसे पहले जैसे मान लो कि किसी ऑर्गेनिज्म में उसके इंटेस्टाइन में जो पैरासाइट रह रहा है तो क्या करेगा, इंटेस्टाइन में तो बहुत ज़्यादा जूस वगैरह, डाइजेस्टिव जूस वगैरह या हाइड्रोक्लोरिक एसिड वगैरह, स्ट्रॉन्ग एसिड जो होते हैं स्क्रीट होते हैं, तो उससे बचाने के लिए क्या होगा, उसकी जो टेगमेंट होगी, उसकी जो बॉडी कवरिंग होगी बहुत ही ज़्यादा थिक होगी और वो क्या करेगी, वो रेजिस्टेंट होगी और क्या करेगी, एंटीटॉक्सिन क्रिएट करेगी। सबसे पहले अडेप्शन अडेप्टेशन क्या है कि उसकी बॉडी में थिक टेगमेंट प्रेजेंट होगी, थिक बॉडी कवरिंग प्रेजेंट होगी हमारे पैरासाइट में। उसके बाद एडेसिव ऑर्गन प्रेजेंट होते हैं जो कि इनको अटैचमेंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जैसे सकर्स एंड हुक जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं। सकर केवल आपके फैशियोला में प्रेजेंट होते हैं और हुक्स एंड सकर दोनों आपके जो है टेपवर्म में प्रेजेंट होते हैं, जो कि होस्ट के साथ अटैचमेंट में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। दूसरी अडेप्टेशन ये है। लोकोमोटरी ऑर्गन और सेंस ऑर्गन का तो कोई काम ही नहीं है इनका। लो, लोकोमोटरी ऑर्गन और सेंस ऑर्गन जो होते हैं इसमें क्या होते हैं, एबसेंट होते हैं। ये तीसरी अपडेट अडेप्टेशन है। और डाइजेस्ट सिस्टम जो होता है वो टेप वॉर्म में तो एबसेंट है, ठीक है, वो डायरेक्टली एब्जॉर्ब कर रहा है होस्ट के इंटेस्टाइन से फूड स्किन के साथ। लेकिन इसमें अगर डाइजेस्ट सिस्टम होगा तो बहुत ही पुअरली डेवलप होगा। लेकिन सबसे बेस्ट जो डेवलप होता है वो कौन सा होता है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम। भाई ज़्यादा से ज़्यादा रिप्रोड्यूस करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम प्रोजेनी बनाएं। तो यहाँ पे ये पैरासाइट की क्या होती है, मतलब अडेप्टेशन होती है। सबसे पहले हुक्स एंड सकर प्रेजेंट होगी, थिक बॉडी कवरिंग होगी, उसके बाद लोकोमोटरी ऑर्गन जो है आपके जो होंगे वो एंड लोकोमोटरी ऑर्गन्स और सेंस ऑर्गन्स होते हैं एबसेंट होते हैं। डाइजेस्ट सिस्टम जो होता है या तो प्रेजेंट होगा तो बहुत ही कम डेवलप होगा, अगर आप या तो नॉर्मली क्या होता है एबसेंट ही होता है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो है यहाँ पर डेवलप होता है वो होता है रिप्रोडक्टिव सिस्टम। इनका काफ़ी ज़्यादा एडवांस तरीके से क्या होता है, डेवलप होता है। तो आज हमने चार फाइला जो है कंप्लीट कर दिए हैं। Number one phylum porifera, phylum आपका जो है मतलब सिलेंट्रेटा, फाइलम जो है टीनोफोरा एंड फाइलम कौन सा हो गया आपका, क्या बोलते हैं, प्लेटीहेल्मिन्थीस। ठीक है, तो दिस इज ऑल अबाउट.